जीवन की कडवी बाते जो पूरी तरह से सत्य हैं। एक कल्यूग का एक ही नियम है जितना अटूट विश्वास होगा उतना ही खतरनाक धोखा होगा। दो आप कब सही थे? इसे कोई याद नहीं रखता। लेकिन आप कब गलत थे? इसे सब याद रखते हैं। तीन नादान इंसान ही जिन्दिगी का आनन लेता है ज्यादा होशियार तो हमेशा उलजा रहता है। चार रिष्टों की बग्या में एक रिष्टा नीम के पेड जैसा भी रखना, जो सीख भले ही कडवी देता हो पर तकलीफ में मरहम भी बनता है। पांच हर कोई यहां अपने आप में चालाख है इसलिए कल्यूग में किसी को शरीफ समझने की गलती मत करना। छे कभी किसी का हक मत छीनों वरना उपर वाला वक्त के साथ साथ बहुत कुछ छीन लेता है। साथ जीवन में थोड़ा बहुत ही सही लेकिन चाला की जरूर सीखनी चाहिए इसलिए नहीं कि आप किसी का इस्तिमाल कर सके बलकि इसलिए ताकि कोई आपका इस्तिमाल ना कर सके। आठ पीछे छूटे हुए रिष्टों को वर्तमान से जोड़ने का मतलब होता है पास्ट के चक्कर में प्रेजन को बरबाद कर देना। नौ जब दुनिया साथ छोड़ दे तो खुद से प्यार कर लो, खुद पे थोड़ा एत्बार कर लो। एक बार फिर लगा दो अपनी पूरी ताकत खुद की जीत के लिए और जमाने को ये दिखा दो कि तुम्हें बैशाख्यों की जरूरत नहीं है जीतने के लिए। दस किसी भी व्यक्ति के पतन के मुख्यता तीन कारण होते हैं। एक दूसरों की निंदा करना दो। दूसरे की पतनी को पाने की चाह रखना तीन। दूसरे के धन संपत्ती को पाने की चाह रखना। ग्यारह जिन्दगी में जब आप रास्ता भटक जाओ, तो सिर्फ पकड़ कर मत बैठ जाओ। सही रास्ता पता करो और अपने मन्जिल की और फिर से चल पड़ो। आप थोड़ी देर से ही सही लेकिन अपनी मन्जिल पर पहुँच जाओगे। 12 जो बाते हमें कोई नहीं सिखाता है, वैसी सारी बाते हमें अनुभव सीखा देती है तेरा बिना हुनर के पैसा नहीं कमाया जा सकता है और पैसों के बिना जीवन दर्द से भर जाता है। अतियादर्शवादी बाते कहानियों में ही अच्छी लगती है। 14 मूड के हिसाब से बोलने वाले लोग सभी के बीच अपनी छवी खुद खराब कर लेते हैं। इसलिए जब मूड खराब हो तो चुप रहना बहतर है। 15 अपनी कम्या पूरी दुनिया से छिपाईए, लेकिन अपनी कम्या कभी खुद से मत छिपाईए। 16 जब बहुत ज़्यादा जरूरी हो और कोई दूसरा विकल्प मौजूद न हो, तभी किसी से कोई भी चीज उधार लो। अगर निश्चिन्त रहना चाहते हो, तो न तो किसी से उधार लो और न किसी का एहसान डॉट जिन्हें उधार लेने और दूसरों से एहसान लेने की आदत रहती हैं, वो हमेशा तनाव में घिरे रहते हैं। सत्रह जो लोग न तो अपनी गलतियों से सीखते हैं, और न दूसरों की गलतियों से सीखते हैं, वैसे लोग बरबाद हो जाते हैं। 18 जिस दिन आप जान जाएंगे कि मरने वालों को लोग कितनी जल्दी भूल जाते हैं उस दिन आप ये सोचना बंद कर देंगे कि लोग आपके बारे में क्या कहेंगे 19 साफ दामन का दौर अप्ख्थम हुआ अब लोग अपने धबो पर गुरूर करने लगे है 20 ना उम्मिदी एक बहुत बुरी बिमारी है जो ना उम्मीद लोगों के साथ बैठने से होती है जेसी संगत वेसी रंगत इसी लिए सकारात्मक लोगों के साथ रहे 21 कानून सब के लिए बराबर है यह दुनिया का सबसे बड़ा जूत कानून मकडी का वह जाला है जिसमें कीडे मकोडे तो फंस्ते हैं मगर बड़े जानवर इसे फाड़ कर निकल जाते हैं